Hello friends welcome back to the channel कैसे यह आप बढ़िया तो फिर आज के वीडियो में हम बात करेंगे AU bank के Altura plus credit card के बारे में जहां हम discuss करेंगे इस credit card related benefits के बारे में कि अगर आप इस credit card को ले रहे हो तो यहां पर आपको क्या क्या benefits मिलने वाले हैं बात करेंगे इस credit card related fees and charges के बारे में और हम बात करे इस credit card की eligibility criteria के बारे में तो अगर आप इस credit card को लेने का सोच हो तो इस video को आप end तक देख लो आपको समझ में आ जाएगा कि यह credit card आपके लिए beneficial है या नहीं और अगर आप इस credit card को लेना चाहते हो तो इस credit card का applying link मैं नीचे description में दे दूँँगा आप जाके link पे click करके इस credit credit card को apply भी कर सकते हो और बहुत हाई chances है कि आपको जो credit card है वो approved भी हो जाएगा वीडियो अगर आपको काम की लगे तो वीडियो को like जरू करिएगा चलिए वीडियो को शुरू करते हैं अब सबसे पहले बात कर लेते हैं इस credit card related fees and charges के बारे में तो अगर आप इस credit card को लेना चाहते हो तो यहां पर आपको हर साल देना पड़ेगा annual membership fees जो कि है 499 रूपीज प्लस taxes लेकिन यहां पर आपके पास option है आप चाहो तो इस annual membership fees को वेवाफ भी करा सकते हो अगर आप अपने credit card के first year के annual membership fees को वेवाफ कराना चाहते हो तो जैसी आपको credit card issue किया जाता है उसके first 90 days के अंदर अगर आप अपने credit card से 20,000 या उससे जाधा spend कर लेते हो तो यहां पर आपको first year का annual membership fees है वो आपका वेवाफ कर दिया जाता है वही अगर हम second year onwards की बात करें कि second year, third year, fourth year वाले annual fees को अगर आप वेवाफ कराना चाहते हो तो अगर आप अपने credit card से एक साल में 80,000 या उससे जाधा spend कर लेगे तो यहां पर आपको next year का annual membership fees है वो आपका वेवाफ कर दिया जाएगा आप बात करते हैं इस credit card से एक benefits के बारे में तो जो सबसे पहले benefit आपको credit card में मिलता है वो है welcome benefit जैसे आपको credit card issue किया जाता है उसके first 60 days के अंदर अगर आप अपने credit card से 10, 10,000 या उससे ज्यादा spend कर लेते हो तो यहां पर आपको मिलता है 500 रुपीज का gift voucher और ऐसा नहीं कि कोई भी gift voucher पकड़ा दिया जाएगा यहां पर आपको multiple options दिये जाएंगे अच्छे अच्छे brands के और वहां पर आपको जो भी brand आपको ज्लिए ज्यादा useful रहे आप उस brand क जो gift voucher है वो आप select कर सकते हो तो अगर आप अपने credit card से 60 रेस के अंदर 10,000 रुपीज spend कर लोगे तो यहां पर 500 रुपीज सा gift voucher जो है वो आप earn कर सकते हो card के next benefit के आपे हम बात करें तो वो है credit card का cashback benefit अगर आप अपने credit card का use करके किसी भी retail store में जाके अगर आप POS machine से use करके spending करते हो तो for every 100 रुपीज spent यहां पर आपको मिलेगा 1.5% का cashback और जो maximum cashback आप एक मत में ले पाओगे वो होगा 100 रुपीज का जो दूसी चीज यहां आप आपको ध्यान देने की है कि अगर आप fueling करा रहे हो अपने credit card का use करके तो वहां पर कोई भी cashback नहीं मिलेगा और जैसा कि मैंने आपको बताया कि maximum benefit आपको 100 रुपीज का ही एक मत में मिलने वाला है तो अगर आप उससे जादा spend करोगे तो उसके बाद अगर आप 100 online transaction करते हो तो for every 100 रुपी spent यहां पर आपको मिलेंगे 2 reward points आपको इस credit card में milestone benefit भी मिलता है अगर आप अपने credit card से एक मत में 20,000 या उससे जादा spend कर लेते हो तो यहां पर आपका माइस्टोन benefit दिये जाते 500 bonus reward points तो हर मन्त अगर आप अपने credit card से 20-20,000 रुपीज कर पाओगे तो हर मन्त आप 500 रुपीज का जो bonus point है वो भी ले पाओगे देखो कोई भी bank चाहती है कि आप उससे credit card को जादा से जादा यूज करो तो हर बार जादा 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 benefit भी मिलेगा card की निक्स benefit की आप बात करें तो यहां पे आपको रेलवेज लाउंज अक्सेस का भी benefit मिलता है आपको यहां पर एक quarter में दो complimentary railway लाउंज एक्सेस मिलते हैं और जैसा कि आप जानते हो एक साल में चार थे हैं तो यहां में एक साल में टोटल 8 complimentary railway lounge access मिलते हैं तो अगर आपक की टाइम पर जाओगे तो आपको डिनर जो है वो मिलेगा दिन भर उहाप पर चाय कफी तो फ्री में मिलेगा मिलेगा आपको वाई-फाई भी फ्री में मिलेगा एस इहां पर आपको पर अराम से निकाल सकते हो बिल्कुल comfortably तो यहाँ पर आपको एक साल में total 8 complimentary ले लाउंज अक्सेस मिलेंगे और जो सबसे अच्छी चीज है कि अगर आपने कोई add-on card भी लिया है अपने family members के लिए because आपको इस credit card में add-on card जो है वो बिल्कुल free मिलता है तो अगर आप अपने किसी भी family member को कोई add-on card दिन्वाना चाहते हो तो आप दिलवा सकते हो कोई पैसे नहीं लगेंगे बशर्थ यह है कि उनका जो age है वो 18 प्लस होना चाहिए तो अगर आप अपने add-on card को भी लेके अगर आप railway lounge में जाते हो न तो वहाँ पर भी आपको complimentary में सारी services मिलेंगी बट शर्थ यह है कि आपको एक साल में in total 8 complimentary railway lounge access ही मिलेंगे दोनों cards को मिला करके card की अगले benefit के आप बात करें तो यहाँ पर आपको मिलता है 1% का fuel surcharge waiver at all fuel stations across India तो अगर आप अपने credit card का use करके किसी भी petrol pump से fueling कराते हो और अगर आपको transaction amount 400 से लेकि 5000 की बीच का है तो यहाँ पर आपको मिलेगा 1% का fuel surcharge waiver और जो maximum benefit आप एक मत में ले सकती हो वो होगा 150 rupees का next benefit कि यहाँ पर बात करें तो यह आपके credit card के usage को बहुत ज़ादा secure बना देता है आपको इस credit card में card liability coverage भी मिलता है तो मान लोगर आपके credit card का भी गूम हो जाता है या फिर चोरी हो जाता है और उसके बाद अगर आपके credit card में किसी भी तरह के fraud transactions होते हैं तो उसके लिए आप liable भी नहीं रहोगे बट आपको क्या करना है आपको जैसे credit card गूम या चोरी होता है आपको immediately इनके call center में call करके अपने credit card का जो loss है वो report करा देना है और उसके बाद अगर आपके credit card में किसी भी तरह के fraud transactions होते हैं तो उसके लिए आप बिल्कुल भी लाइबल नहीं रहोगे card के next benefit कि आपके हम बात करें है और आपका जो payment है वो successful हो जाएगा अगले benefit कि आप बात करें तो यहां पर आपको EMI का भी option मिलता है मानलों गर आपने कोई transaction किया जिसकी value 2000 या उससे जादा है और आप नहीं आते हो कि आप उस amount को एक बार में payback करो तो यहां पर आके पास option है आप चाहो तो उस amount को easy monthly installment में भी पे कर सकते हो अब बात करते हैं सबसे important चीज के बारे में कि आपको इस credit card में reward points तो भर-भर के मिलने लेकिन आपको इन reward points को redeem कैसे कराना है तो जो सबसे चीज है ना कि यहां पको reward को redeem कराने के भी बहुत ही अच्छे options मिलते हैं जैसे कि आप चाहो तो अपने reward points का use करके आप e-watchers खरीच सकते हो top brands का आप चाहो तो reward points का use करके आप merchandise खरीच सकते हो आप चाहो तो reward points का use करके mobile and DTH रिचारज कर सकते हो यहा फिर आप चाहो तो फ्लाइट और होटल की भी booking करा सकते हो और भी आपको बहुत सारे options मिलते हैं लेकिन जो सबसे अची चीज मेरे को लगी ना कि यहां पर अपने reward point का यूज करके mobile and DTH ही चार्ज भी कर सकते हो देखो नॉर्माली के सबसे अची चीज लगी कि आप mobile and DTH ही चार्ज भी कर सकते हो जो कि हर महिने आप mobile रिचार्ज करते ही हो तो आप चाहो तो अपने reward points का यूज करके mobile रिचार्ज कर लो पहले मैं आपके साथ कुछ बहुत ही मस शेयर करना चाहूंगा अपने शाक टैंग इंडिया तो देखा ही होगा बहुत ही अमेजिंग सा शो था तो अगर आप शाक टैंग इंडिया की products के reviews देखना चाहते हो जैसे कि वीडियो को भी इंजॉय कर सकते हैं आपको बहुत ही जादा मजा आएगा सो फाइनली अब बात करते हैं इस credit card की eligibility criteria के बारे में तो अगर आप इस credit card को लेना description में दे दिया है आप जाके लिंक पे क्लिक करके इस credit card को apply कर सकते हो और बहुत जादा हाई chances है जो आपका credit card है वो अप्रूफ भी हो जाएगा तो लगबग लगबग सारी चीज़े हमने इस credit card से लेटेड इस वीडियो में cover कर लिए अगर अभी भी आपके मन में किसी भी confusion है तो आप comment section में comment कर सकते हो आप चाहो तो मेरे को instagram में भी message कर सकते हो मैं आपको आप इंस्टेंटली reply भी दे दूँगा तो उमीद करते हैं वीडियो आपके काम की रही होगी वीडियो काम की रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रू करिएगा चैनल पर नहीं है तो चैनल क बूलेगा जल्दी मिलते हैं से इंट्रेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ तिल देन टेक क्यर बाइबाइबाइज जय हैंद